जारी है। अब क्या ये सिलसिला और बढ़ेगा बिकवाली का? वो है ऑयल मार्केटिंग कंपनियों से जुड़ा हुआ सात से आठ परसेंट तक का नुकसान आज देखने को मिला है। एक तरफ अंतर्राष्ट्रीय कच्चे तेल की कीमतें उछल रही हैं, दूसरी तरफ सरकार ने यहाँ पर आ, सरकार आप सरकार कहें या फिर कंपनियाँ कहें, दो रुपए प्रति लीटर की कटौती आ गई है दोनों पेट्रोल और डीजल में। अब मार्जिन्स पर कंपनियों के कितना भारी पड़ेगा, फाइनेंशियल स्थिति इन कंपनियों की क्या है, कितना प्राइस कट ये बेयर कर सकती है? नीरज जी सेक्टर को क्लोजली ट्रैक करते हैं। नीरज जी, ये तो जायज़ था कि स्टॉक्स गिरेंगे, पहले तो एक कच्चे तेल में उबाल, दूसरी तरफ ये दो रुपए का प्राइस कट, कितना इम्पैक्ट आएगा? और अज्यूमिंग कि कंपनियाँ और कटौती कर देती, उसके कितने चांसेस हैं और उसके लिए ये जहन कर पाएँगे या नहीं, बेयर कर पाएँगे या नहीं उसमें इनको?
ओके, तीन सवाल हैं आपके।
तीन सवाल।
<laughs> ओके, तो एक तो ये कि सरकार ने किया, आप सही कह रही, सरकार इनकी प्रमोटर है, हाँ। ये भूलना नहीं चाहिए लोगों को। <laughs> तो वो कर, सरकार भी कर सकती, कोई दिक्कत नहीं। आ, इसमें देखिए अंडर रिकवरी पहले समझ लेते हैं कि ये जो दो रुपये कट हुआ इससे क्या असर पड़ेगा। दो प्रोडक्ट पे हुई है, डीजल और पेट्रोल पे, दोनों में दो दो रुपये कट किया गया है। डीजल की अंडर रिकवरी ऑलरेडी एक रुपये अस्सी पैसे से दो रुपये साठ पैसे तक चल रही थी, यानी डीजल में अंडर रिकवरी थी। अब उसमें आप दो रुपये और जोड़ दीजिए तो ये बैठता है तीन अस्सी से चार साठ। ये करंट अंडर रिकवरी है डीजल पे। पेट्रोल में प्रॉफिट हो रहा था, तो जब दो रुपये कट होंगे तो बहुत मामूली प्रॉफिट अभी भी होगा, पच्चीस पचास पैसे हो सकता है ना, नुकसान नहीं है। तो पेट्रोल पे अंडर रिकवरी नहीं है, लेकिन डीजल पे अंडर रिकवरी में आ गए आप। अच्छा, ये रेंज इसलिए मैं दे रहा हूँ क्योंकि अलग-अलग ग्रेड का ऑयल होता है, इसलिए अलग-अलग रेंज का इम्पैक्ट होगा, लेकिन मैक्सिमम साढ़े चार रुपये तक का अंडर रिकवरी होगी। तो पहला सवाल तो ये कि ये एक इमीडिएट इंपैक्ट आ रहा है। दूसरा, चूंकि डीजल सबसे ज़्यादा कंज्यूम होता है, सबसे बड़े प्लेयर जो होते हैं उनके ऊपर असर पड़ेगा, और वॉल्यूम लगातार बढ़ा है इंडिया का, तीन साढ़े तीन परसेंट की ग्रोथ कंसिस्टेंट बनी हुई है कई क्वार्टर से, तो इस वजह से भारी इम्पैक्ट आपको इनकी बैलेंस शीट के आने वाली तिमाहियों के रिजल्ट्स में देखने को मिलेगा। तो इसलिए आपको ये दिख रहा है। अब इतना बड़ी, इतनी बड़ी बिकवाली क्यों हो रही है? एक चीज़ ये समझने वाली बात यहाँ कि पिछले दो साल से ये कंपनियां अच्छा पैसा बना रही थी, कोई शक नहीं इसमें, आप बैलेंस शीट उठा के देख लीजिए, क्योंकि दो हज़ार बाईस के बाद से अब तक प्राइस टिंकरिंग हुई नहीं थी और क्रूड ऊपर नीचे बहुत बार हुआ, रादर नीचे ही ज़्यादा समय था, तो उन्होंने अच्छा पैसा बनाया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब चूंकि अंडर रिकवरी शुरू हो गई पचासी डॉलर के आसपास, तो इसलिए इनको एक तगड़ा झटका लग रहा क्योंकि वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, तो मोटा अमाउंट आपको दिखेगा इनके बैलेंस शीट पे इसकी वजह से। अब सवाल है क्या और ज़्यादा कटौती हो सकती है क्या? तो एक सिंपल अनुमान लगाया जा सकता है कि चुनाव का माहौल है, सरकार और कटौती कर सकती है, लेकिन नहीं करेगी। हमारे, हमको अभी तक जो जानकारी मिली, हमने अभी थोड़ी देर पहले बात भी की, तो अब फर्दर किसी कटौती की उम्मीद नहीं है, आशंका नहीं है। इसलिए आ, क्योंकि अगर ज़्यादा करेंगे तो फिर ये कंपनियां भारी नुकसान में जाएंगी और फिर वो दिक्कत शुरू हो जाएगी कि सरकार को मदद करनी पड़ सकती है। तो इसलिए सरकार अब शायद दबाव नहीं डालेगी काटने का, तो इससे ज़्यादा कटौती होगी नहीं। तो चूंकि पेट्रोल में नहीं हो रहा नुकसान और डीजल में नुकसान हो रहा, तो थोड़ा सा कंपनसेट होता हुआ आपको देखने को मिला। तीसरा, क्रूड का क्या होगा? पचासी डॉलर से और ऊपर जाएगा तो नो डाउट इनके मार्केटिंग मार्जिन्स और कम होंगे, नुकसान होगा। लेकिन आ, हमने थोड़ी देर पहले बात भी की एक्सपर्ट से, तो क्रूड लगता नहीं कि यहाँ से बहुत ऊपर जाएगा क्योंकि पॉलिटिकल कमोडिटी है। उम्मीद ये की जा रही है कि आप बहुत जल्द कुछ ही दिनों में शार्प फॉल क्रूड में देख सकते हैं। तो ये एक राहत की खबर होगी OMCs के लिए। तो मुझे नहीं लगता कि क्रूड बहुत ज़्यादा तेज़ी से यहाँ दिखाएगा क्योंकि यूएस में भी चुनाव है और उनको क्रूड को मैनेज करना है। तो ये तीनों आपके सवालों के जवाब हैं।
यानी कि फिर आज की गिरावट यहीं पर रुक सकती है।
ये रुक सकती है। अब इसमें देखिए ब्रोकरेज रिपोर्ट एग्जैक्टली ऐसी ही बात बोल रहे हैं। सीएलएसए केवल कह रहा है कि आपको बेचना चाहिए क्योंकि मार्केटिंग मार्जिन गिरे। उनका कहना इसलिए हो सकता है क्योंकि सत्तर रुपये से आईओसी का भाव एक सौ सत्तर रुपये हुआ है, तो इतने ह्यूज प्रॉफिट में अगर कोई बैठे हुए हैं तो उनके लिए प्रॉफिट बुकिंग बन सकती है। लेकिन वहीं दो रिपोर्ट है ओएमसी मॉर्गन स्टैनली और सिटी की, वो कह रहे हैं कि एकुमुलेट करना चाहिए क्योंकि जैसे ही चुनाव खत्म होगा आप देखेंगे फिर प्राइस बढ़े। अगर पचासी पे रहा तो प्राइस बढ़ना तय है और फिर वो एक झटके में पूरी जो अंडर रिकवरी है ना वो
आई होप दो ही बढ़ेगा, उससे ज्यादा तो नहीं बढ़ेगा ना।
वो चार भी हो सकता है क्योंकि उनको घाटा कवर करना है। तो इसलिए जो है बहुत ब्रोकरेज हाउस कह रहे हैं कि इसको लेके बहुत चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ह्यूज अमाउंट इसलिए दिखे क्योंकि वॉल्यूम बहुत है, तो इसलिए बहुत लोग कह रहे हैं कि इसको आप एक्युमुलेट करिए, इन्वेस्टेड है तो बने रहिए। ये रिपोर्ट ब्रोकरेज की कह रही है। तो फिलहाल स्थिति ये बनती हुई दिख रही है क्रूड की।
बेसिकली राह आसान बिल्कुल नहीं है।
नहीं, राह आसान तो नहीं है आपके लिए, बस चुनाव तक की राह दो रुपये वाली आसान थी।
और वीरू कल ना बड़े जोर से वो टाटा मोटर्स को थोड़ा सा क्रिटिसाइज कर रहे थे क्योंकि उनका एक एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा।
हम्म
वीरू एक दूसरी दफा गाड़ी ट्राई कीजिएगा क्योंकि डीजल के दाम आ, सिर्फ दो नहीं आगे और बढ़ भी सकते हैं।
नहीं नहीं,
<laughs> तो वहां पर कोई लीवे नहीं मिलने वाला है।
मैं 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 आश्वस्त हूं अपने, मैं विचार में बिल्कुल तटस्थ हूं हर्षदा। हाइब्रिड ईवी कभी नहीं।
हम्म
ईवी मेरे मा, मामले में कहीं यहाँ का प्रदूषण आप कहीं और कर रहे हैं और कुछ नहीं है, सिंपली।
वो ये डिबेट फिर चलेगा।
ये
मैं बिल्कुल अपने
आए हाँ, हाँ, ये डे, डे, दूसरा डिबेट है।
ये दूसरे टेंजेंट की डिबेट लेके चल रहे हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ और खाली मार्क कर दूं लोगों के लिए कि हम लोग अभी रशिया से बहुत ऑयल खरीदते थे, हमें सस्ते में मिल रहा था, लेकिन आज की तारीख में रशिया और सऊदी अरब दोनों चाहते हैं कि क्रूड का प्राइस नब्बे डॉलर तक जाए क्योंकि उनकी इकॉनमी को सपोर्ट चाहिए।
जी हाँ,
लेकिन ओपेक से बाहर का जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वो यूएस है, वो नहीं चाहता कि प्राइस ऊपर जाए क्योंकि उनको चुनाव लड़ना है।
हम्म,
तो हमारे लिए नुकसान एक ये हो रहा है कि हम जो रशिया सस्ता मिलता था अब वो नहीं मिल रहा है, वो डिस्काउंट खत्म हो गया।
नहीं मिल रहा है।
तो एक वो भी इम्पैक्ट आपकी क्रूड बास्केट में एग्जैक्टली, जैसे अभी पचासी डॉलर पे मान लीजिए क्रूड है, तो हमारी क्रूड बास्केट बनती थी बयासी इक्यासी के आसपास की, लेकिन अब ये दो रुपये कटौती करी तो आप मान लीजिए कि अब हमारी क्रूड बास्केट पचासी की होगी, तो वो थोड़ा सा इम्पैक्ट इसलिए आपको प्राइस में दिख रहा है तेज़ गिरावट।
हम अभी हम यूएस को बोल सकते हैं आप भेज दीजिए अपना सस्ता।
तो सवाल यही है, अब चार्ट पर क्या कॉल लेना है? आज क्या आज गिरावट खत्म होगी या फिर मानस और पेन देखने को मिलेगा? बीपी, एचपी, आईओसी तीनों पर नजर डाल के बताइए।
तो देखिए, ऐसा लग रहा है कि पेन अभी और बढ़ेगा, स्पेशली मैं बीपीसीएल की बात कर रहा हूँ क्योंकि 50 डे मूविंग एवरेज के नीचे स्टॉक ट्रेड करने लगा है। लोअर टॉप लोअर बॉटम्स का ट्रेंड है और आप उम्मीद कर सकते हैं कि यहाँ पर 525 तक के स्तर देखने को मिल सकते हैं। तो मेरे ख्याल से तो अभी भी खरीदारी करने के मौके नहीं है। और एचपीसीएल में भी ध्यान रखिए, यहाँ पर भी एक फ्रेश ब्रेकडाउन है जिसके टारगेट 425 के आते हैं। तो कभी कोई उछाल मिले तो अपनी लॉन्ग पोजीशन से निकलना है, अभी अग्रेसिव होके इस गिरावट में खरीदारी ना करें।
जी हाँ, चार्ट तो खैर बिगड़ गए हैं, इसमें दो राय नहीं है। बीपीसीएल को लेके आइए आप, आपकी स्क्रीन पे एचपीसीएल को लेके आइए। बीपीसीएल, बीपीसीएल दो नवंबर के बाद पहली बार, मतलब दो नवंबर क्या है जब इनका ये गोल्डन रन शुरू हुआ था, ब्रेकआउट आया था ये दो नवंबर को, उसके बाद फर्स्ट टाइम आई थिंक ये फिफ्टी डे मार्क को क्रॉस करता हुआ ऑन द डाउन साइड। शिवांगी, आपका टेक बीपीसीएल पे, एक फ्लैग का आई थिंक जो ब्रेकडाउन हुआ है यहाँ पर, मतलब बुलिश फ्लैग का रिवर्सल हो गया है, आपका व्यू?
जी बिल्कुल, बीपीसीएल की अगर हम बात करें यहाँ पे अपने की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के भी आसपास होवर कर रहा है, बट कंसर्निंग ये है कि जो आरएसआई है वो अब नेगेटिव जोन में जा चुका है, तो यहाँ पे मेरी राय रहेगी कि हम थोड़ा वेट एंड वॉच करें for the next levels of entry.
जी हाँ।